बचपन में जब भी समर वेकेशंस होते थे ना, तो यूपी बिहार रूट पे हम लोग अपने गांव के लिए ट्रैवल करते थे। और उस वक्त एक जो बहुत ही फेवरेट चीज़ जो हम लोग को बहुत अट्रैक्ट करती थी वो थी jhalmuri. अब ट्रेन में ट्रैवल तो हमेशा नहीं कर सकते, बट jhalmuri तो खा ही सकते हैं। तो चलिए आज jhalmuri बनाते हैं। चलिए देख लेते हैं हमें jhalmuri बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक कटोरी मुरमुरे या पफ्ड राइस, जो भी आप इसको बोलते हो। इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ थोड़ा सा भुना हुआ चना, थोड़ी सी भुनी हुई मूंगफली और नमकीन कोई सी भी जो आपके पास अवेलेबल हो। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक छोटे आलू को बॉईल करके कट करके ले लिया है। साथ ही मैंने थोड़ी सी यहाँ पे धनिया की पत्तियाँ ले ली हैं कट करके। यहाँ पे मैं ले लेती हूँ एक मीडियम साइज़ का प्याज कट करके, छोटे कटे हुए टमाटर और साथ ही हरी मिर्ची जो कि बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम jhalmuri बना रहे हैं। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं इसके साथ। फिर यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी चाट मसाला, यहाँ पे नॉर्मल सॉल्ट और इसके साथ ही सरसों का तेल। सरसों का तेल मोस्ट इम्पॉर्टेंट है क्योंकि jhalmuri का असली स्वाद इसी से आता है। इसको आप नहीं डालेंगे तो jhalmuri कभी भी jhalmuri नहीं बनेगी। तो चलिए अब इसको असेंबल कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक बड़ा सा बर्तन और अब मैं अपना जो पफ्ड राइस या मुरमुरे है वो इसमें डाल देती हूँ। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी प्याज, कम ज़्यादा जैसा आप चाहें आप डाल सकते हैं। फिर खूब सारी हरी मिर्ची क्योंकि jhalmuri है तो तीखा बनेगा। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टमाटर, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं और आप चाहें तो इसमें छोटे-छोटे खीरे भी कट करके डाल सकते हैं। फिर यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ बॉयल पटैटो। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी मूंगफली के दाने, यहाँ पे भुने चने और साथ ही नमकीन, और थोड़ी सी नमकीन हम बचा लेंगे गार्निश के लिए। उसके बाद मैं इसमें डाल देती हूँ चाट मसाला। फिर मैं डाल देती हूँ सॉल्ट थोड़ा सा, क्योंकि हमने सारी सब्जियाँ डाली हैं तो नमक कम लगेगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया बहुत स्लाइटली। फिर मैंने इसमें ऐड किया खूब सारा सरसों का तेल और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको एकदम स्टाइल में सर्व करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, ले लेती हूँ दो दोने और उसके बाद मैं इसमें इसको सर्व कर लेती हूँ। सर्व करने के बाद मैं इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करूँगी। तो ऊपर से मैं ऐड करती हूँ धनिया की पत्ती। इसके बाद मैं ऐड कर देती हूँ थोड़ा सा नमकीन और प्याज। और यहाँ पे मेरी jhalmuri बनके बिल्कुल तैयार है।
तो आप भी इस तरीके से jhalmuri बनाएं और ट्रेन वाली jhalmuri का स्वाद घर पे ही लें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care and bye bye. और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।